नादिया नादिया गोद्र में नीच्या नंदर महाच्यान पत्टिया छे नमहाच्या जी भेरा करा नादिया नादिया गोद्र में नीच्या नंदर महाच्यान पत्टिया छे नमहाच्या जी भेरा करा बजी आचि नमातर कुछ Hare Krishna आए Please sit down everyone Same time I like to request the devotee Because where you are sitting Behind there is a deities The temple So you don't have to sit like this You have to sit like this Ayesha थोड़ा गुम जाए गुरी बश़ो गुरी बश़ो You know थोड़ा गुम के बाइटिये Slightly you Don't show your back to the deities It's offensive You don't have to see that side You don't have to see there You have to see here The lecture program will be here But my point is that You don't have to show your back side Directly to the deities Just turn a little like this Like this You see my position Okay Yeah This is what you are doing very well Good This I know this hall is not enough For the parikrama deities But Many deities can go up There is also space in up There is also space in up You can go up You can go up I mean You know You don't have to go up You don't have to go up You don't have to go up प्रभु लच्मीन प्र्या विष्टुम्प्रया पंचुद्थत्वा अजिस्ट याश्ट शुद्थ निगन हां Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna इस्टना इस्टना ओर озरे और लामS आरे इस्टना ने पत्स को आत्स ड़िमों हरी बोल, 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 हरी बोल प्रिख्रोप्ता, बेलाओत, व्यों स्क्राइब्स प्रिफ्स्न को हाडे हारा, हाडे हार बहुछ अबसरों नफड़का हरिबाल, हरिभाल, हरिभाल हरिभाल हरी बाभुपार, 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 हरी बाभुपा गोरंगा गोरंगा बाइठी ये सब लोग बाइठी ये प्लीस सिट आव बाइठी ये शुट्रीष्णा चैतना प्रभो दयाकरामारे प्लीस सिट आव बाइठी ये शुट्रीष्णा चैतना प्रभो दयाकरामारे अरे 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 ये शुट्रीष्णा चैतना प्रभो बना है तो तब आवतार पतिक्त हरी करशी जावनायतो तामा रागता मो शामा पातिता प्राभो ना पाये बया चली बहुत प्राभो ना पाये बया आहा प्रभुनितानन्द प्रेमानन्द शूखि आहा प्रभुनितानन्द प्रेमानन्द सूखि क्रिपावलो कनकर आमि बड़ दूखि क्रिपावलो कनकर आमि बड़ दूखि दयाकर शिता पति अदाइत गोशाए दयाकर शिता पति अदाइत गोशाए दयाकर शिता पति अदाइत गोशाए दवो क्रिपावले पाई जयतन निता दवो क्रिपावले पाई जयतन निता दवो क्रिपावले पाई जयतन निता आशरुप्षनातना रुपरगुना आशरुप्षनातना रुपरगुना आशरुप्षनातना रुपरगुना आशरुप्षनातना रुपरगुना बट्ट जुगा शी जीवहा प्रभुलकुना बट्ट जुगा शी जीवहा प्रभुलकुना बट्ट जुगा शी जीवहा प्रभुलकुना दयाकर शिया चर्जा प्रभुशी निवाश् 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 रामचंड्र संगमागे नरतमदाः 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 यायसे क्रिष्णा जैतन्ना प्रभुनित्तनांदाः स्यद्ध इत गदाधर सिबाशादी गौरा भक्त बेंदाः जोड़ा बक्त बैंदाः Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nithananda, Shriya Taita Gada Dharasiva Shadi Gaurabhaktavenda Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nithananda, Shriya Taita Gada Dharasiva Shadi Gaurabhaktavenda Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nithananda, Shri Krishna Chaitanya Hare Krishna Hare, Krishna, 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 Hare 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 Rama, Hare, Rama, Rama, Rama Hare, Hare आरे गिस दाँ, लगिलाँ, आरे, आरे लामा, आरे लामा, लामा, नामा, आरे, आरे पिरा यो ओम रंरेङ्फ तीस सुल पोम्र पृल भर्ण оф हुऊ-क्वारी मारा dai ए sizin है model जया घोरय बिनी técnica के मिझन समय क्योण पृल का है धो mana है दया पृला नता है घोर निथा थोर निथा तो टॉला निथा है यौ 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 प्राभुपान त्राभुपान, ज्ञाभुपान रिताी गौ रषती पूंत हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल ही ताइग और हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल ही ताइग और हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल गोरंगा, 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 गोरंग कि ईडिखनी हम ज다ुम ढ स्लक्राव अबनाइ की रूखा टार्णाम। वोह हम मना जान्यासी हैं कि जौन जा में जानाओ कर दो कर दो एक्ता तरी система कर्णरे ही के और ग 고양ी चंसajes गर्णा क्रिशना प्रेह चाहम फुजड खंचे मैंचे तनीसमा Χणपरा और माःस्वूरजित्ष माहराजग है तनीस घटनीस का वो मैं अ शेयत घरिटन görün About the yoga So, thank you very much for giving me the opportunity to speak. So, this is the most holy place on this planet, because it's the birthplace of Lord Chaitanya Mahabrabhu. Yes, Saji Mata and Jagannath Mishra gave birth to a wonderful child here. And you can see the Neem tree under which Lord Chaitanya was born. He was called Neemai, because he was born under a Neem tree. And you know, one of the most wonderful things about Lord Chaitanya's childhood was that when he was a baby, he was always crying. Nobody could stop him crying. And then, one of the ladies tried, let me try chanting the holy names. Hare Krishna, Hare Krishna. He immediately stopped chanting, stopped crying. Wonderful, eh? I was in a plane recently, and they couldn't stop the child crying. They couldn't stop the child crying. They tried everything. Everyone was disturbed. I was thinking, wow, why didn't they try chanting Hare Krishna? Maybe it's another Lord Chaitanya. No, of course not. So, this is where Lord Chaitanya was born. And later in his life, from here, he predicted, actually, when the ladies chanted, Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! He stopped crying. Hare Krishna is a short form of the Hare Krishna Mahamantra prophet, said. Hare Krishna is a short form of chanting Hare Krishna. Later on in his life, Lord Chaitanya predicted, पृति विति यता अच्राइण प्राइण नगराधि ग्राम सावत्रपचा हुई वह भी मोनाम उन्हिए हुई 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 प्राइण गुछ इते विद गश जान अपर लिष्श दुछ आए हैं that in every town and village of the world including we just came from Vietnam, we just came from Hong Kong we just came from so many places all over the world they will be chanting the holy name, my holy name Shri Krishna Chaitanya Shri Krishna Chaitanya Shri Adwaita Gadadha Sivasa In other words, Lord Chaitanya said, I'll be famous all over the world as the most munificent incarnation of the Lord because I distributed the holy name to everybody the holy name of Krishna has risen like the shining sun drink the pure nectar of the holy name, Bhakti Vinod says, there is nothing but the name to be had in all the 14 souls. So let us repeat the first verse of Shri Shri Shastakam together which is Lord Chaitanya's teachings Jai Tadha Panamajanam Bhava Mahadavakni Nivapanam Shri Akai Vachandrika Vitaranam Vijayavadu Jivanam अनांधं बुदिवार्दनां प्रदिपद्धं पुनां रिचास्पर्दनां तर्वत्मस्थपनां पर्ण विजयते शी कृस्ना संकितनां All glories to the Shri Krishna Sankhatan, which cleanses the heart of all the dust accumulated for years together. Thus, the fire of conditional life, of repeated birth and death, is extinguished. This Sankhatan movement is the prime benediction for humanity at large, because it spreads the rays of the benediction moon. It is the life of all transcendental knowledge, it increases the ocean of transcendental bliss, and it helps us taste the nectar for which we are always anxious. So this is Yogapit, the place where Lord Chaitanya was born. And Prabhupada said that Mayapur Center, down the road, is even more important than Yogapit, because that is the place where the movement was spreading this Hare Krishna mantra worldwide. was started by Srila Prabhupada. Srila Prabhupada King! Thank you very much. Hare Krishna. Thank you very much, Mahavishnu Swami Maharaj. Next speaker will be His Holiness Radha Raman Swami Maharaj. Yeah, Radha Raman Swami Maharaj will be leading the Hindi speaking party. Right? You can talk about Hindi? Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare. हम लोग बैठे हैं योग पीठ चेतने महापुरू का जयन मर्स्थान आविर्भाव भूमी सची महाता है का आंगान ही है आप आंगान में बैठे हैं नीम का बरिक्षा है बगवान का स्री विग्रा है हम प्रारम करते भागवान चेतने महापुरू में एक छोटी सी लीला का बढ़न करूँगा उसके पहले हम लोगे मांगने की बहुत आदत है तो कुछ मांग ही लेते हैं जब आप दर्शन किये ही होंगे पीछे नीम का आख्षे पीछे दुसरे साइड में एक छोटा सा सीव जी का मंदिर है सीव जी के मंदिरी में उसमें लिखा हुआ है बंगला में पयार लिखा हुआ है हम आ रहे थे तो पढ़ लिए देख लिए एहो छेत्रपाल शीव तुमी दया मय क्रिष्ण भग्ति देह मोरे हई आश्रदाय अर्थास पर्ष्ण एहो छेत्रपाल शीव शीव जी या नौदीब धाम के शेत्रपाल है रक्षा करते हैं आपको सची माता कि आंगने भही प्रत्रिष्ठीत है क्रिष्ण भग्ति देह मोरे स्रीव जी से कुछ याचना करना क्या करना है क्रिष्ण भग्ति देह मोरे हई आश्रदाय क्रिष्ण भूमी है जोग पिठ है जन मल्स्थान महराज हमको थड़ा कुलू दे दिये महराज एक चेत्रपाल की बाल लीला का बढ़न के निमाई चेत्रपाल की दम ही छोटे थे तो मैं एक छोटी सी लीला का बढ़न करता हूं यह लीला इस ही अस्थान पर मतलए कोई सची माता के आंगन में ही हुआ था एक देन की बात है सची माता जगनात मिस्त्र माता पिताब भगवन चेतने महापरू के बैठे थे, आंगन में ही बैठे थे, दोनों बैठे थे, सची मा बैठी थी, और जगनाथ मिश्र बैठे थे, और भगवान एकदम एकदम छोटे थे, दो बरस, डेड़ बरस, तो बरस का उम्र था, खेन मत आचे प्रभु जगनाथ घरे, अलग छीते बहु बिधी सोपरकाश करे, चेतने महाप्रपन लिला का प्रकाश कर रहे थे, भगवत्ता का प्रकाश कर रहे है, एक दिन की बात है, एक दिन डाकी बोले, मिश्र पूरंदर, जगनाथ मिश्र डाकर, पुकारे, इधर आमार पुष्टक आनव बाप बाप बिस्तोंभर आंगन में बैठे थे दोनों के कि बेटा जाओ घर में किसी मेरी पुष्टक रखी हुए पोती रखा हुआ है उसे लादो बापे रब बचन शुने घरे धाईयां पाए जाए पिता जी ने अग्या दिया भगवान को छोटे थेखदम छोटे याद अपने क्या कहते हैं मस्तिस में चबी लाने का प्रयाश करना चाहिए बापे रब बचन शुनी घरे धाईयां जाए दवड कर जित जगनात मिसने कहा कि बेटा जाकर पुष्टक लाव अंदर पड़ा हुआ है तो चेतने महां पुष्ट दवड कर गए लाने लेकिन जब जा रहे थे रून जून करिये नुपूर बाजे पाए भगन जा रहे थे तो उनके उनके तो चरण में नुपूर नहीं बना बंधा था लेकि कि दिव्य ध्वनी नुपूर की ध्वनी कानों में परवेश किया जगनात मिसर्जी के और मार्शची के तो ऐसना जगनात मिसर्जी के और मार्शची के कानों मिस्त्र बोले कोथा शुनी नुपूर ध्वनी बड़ा आश्चर्ज हो रहा था जगनात मिसर्जी को कि बच्चे के चरण में नुपूर तो नहीं बंधा है लिकि उसे दिव्य मधूर ध्वनी कैसे आ रहे है लेकिन देख नहीं लेसे पाइब तो था तो नहीं तो चेतने महा परो छोटे बच्चे तहीं गए घए जगनात मिसर्जी का अमार पुत्रे पाए नाही कान नुपूर मेरे पुत्र के चरण में नुपूर नहीं है कोथा बाजील बाद्य नुपूर मधूर तो धुनी कहां से आ रहे है आइसे तो बिचार ही कर रहते कियद भूत दोई जने मने मने गने बचन नाश्फूरे दोई जने रबदने समझ में नहीं आ रहा था बड़ा श्चर रहा था कि उद्नुपुर तो दिखाई नहीं पड़ता है लेकिन आवाज के मार रही है कर दो आई कि इसके पाद पूति दिया प्रभु चले नंद खिलाई थेस्टिने महापुरु आये च्छोटे बच्चे थे पुति लेकर आए पुष्टक लेकर आये बही लेकर आयो जगनातमी स्रेके हाथ में देदिया और बहुन चेटने भूमने के लिए आंगन में दूसरी खेलने के लिए चलेगा। लेकिन उनको ब्यत्थित कराते हैं तो आखिर ध्वनी कहां से आई। कहां से आखिर ध्वनी समझ मनेया तो भर में गए। तो घर में गए तो देखे कि चरण चीन पड़ा हुआ है। षयरिए कौमी नम시면 लेकिन देखे तो ठें लिए बने अधिन को एन चार इन छाप पड़ा हुआ है। पाइर्ड हमें चूट चार्ण चीन पड़ा हुआ है। उस्में चरण चीन पड़ा हुआ है। मायूर के अंकुस के निषान बने हुए तो यह कैसे चरंचिन कैसे आ गए तो तो कलपना नहीं कर सकते थे चेतिने महा परुके को भगवान थे तो थो सचान बच्या है तो दोनौन हे अनुमाण कर वा एक सालीगराम शिला लान, दामोधर शालीग्राम, शालीग्राम शिला था, नाम रखे थे दामोधर, तो दोनों ने विचार किया कि आइसा लगता है, कि शालीग्राम जी, गोपाल जी, लड़ू गोपाल जी, मुर्ति पानोकर वही घुमे हैं, इसलिए उनके चरण का चिन है, पूरे घर में, आंगन मे फैला हुआ है, दिख रहा है, तब क्या करना चाहिए, तुरतुनों ने क्या कि, हम लगों को हमारी पूजा से शालीग्राम, लड़ू गोपाल, उनका तो चरण चिन नहीं था, लेकिन वो समझ रहते हैं, चरण चिन तो भगवान चेतने महापुरुगा था, तो समझे कि ल सालीग्राम शिला मुर्तिमान होकर बच्चे के रूप में भरमण किये हैं, हमारी पूजा से बहुत परसन है, तब कुछ सेवाद क्या करना चाहिए, तुरत, जगनाथ मिस्तर जी और मास्ट चीब, सालीग्राम का अभिशेख करना है, खुसी में, तुना पंच गव्या था पंच अमिर्त बुलाया और सालीग्राम जी का अभिशेख किये, तो यह इसी अर्स्थाब, जहाँ आप जहाँ बैठर आएंग, वहीं अभिशेख हुआ होगाया, आंगन ही है, तो भगवन अपनी भगवत्ता बार बार परकट करते थे, लेकिन जो उनके अतरंग होते हैं, उनके मन में शवपन में भी यह विचार, भगवन अपना आइश्वर्ज, अपना माधुर्ज, अपनी भगवत्ता परकट करते हैं अपनी इल्या में, लेकिन उनके अन्यतम रगानुगा भक्ती में प्रमिन भक्त होते हैं, उनके मन में शवपन में भी यह विचा तो भग्वान की यह बाल लीला, मधूर लीला यहीं पर, यहीं पर मतले की जोग पित में, मासची के आंगन में, जगनात मिस्त्र, और मासची के देख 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 यह लीला हुई थी. अरे किस्टन, मैं पूर लीला. Thank you, Maharaj. Our next speaker is going to speak in Tamil. Our next speaker, Balaram Pirabu. Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Rama! Hare Rama! Rama Rama! Hare Hare! Hare Hare! Hare Hare Hare! All Glories to Śrīla Prabhupāda, All Glories to all Vaishnavas and Ācharyas, Sanyasīs. Śrīla Prabhupāda, Mercy, इंद परिक्किरम मत्त, ना कटंद इरुवत्तिमोन वर्रंगलाग सेधु कोंड इरुगरेन। इंद वोलगत्तिले, मिगुवुन कटक्याद नहीं वनननु किष्णन प्रेमम् स्वाध, Čत्या महाप्रभू, नमक्क्क इलवा समाह कुड़त्तों ल्लार् नमो महा वधन्याये क्रिष्न प्रेम्य परताहिते क्रिष्नाय क्रिष्न繼續 कंघफश्न Windsor तिरुप्पधिले, सिरीरंगतिले, यंगो वर मदलै, कूडललक परमालना आइसवर्य बाववं बट इंगे नवधी मंदाल परिक्किरम ले आउश्वद भावं करुने अवधारं चैथनिय महापुरभु, मिगंद करनयोड इंद क्रिष्ण बक्तिय उलगत्तिल उल्ले यल्लारकों कुडुपद इरुक्कु इंद नवधी मंदाल परिक्किरम वाइप यंगलिक्लां कुडुद्ध रुक्कुरार् चैथनिएल इंद कर्ण안ड इन अड़ इंद कर संय यल्लोवें इंद किष्नप्रेमत्परे मत्त्त कुड़कनुम्गरुदु महाप्रुणिये विरुपप उप्रुपम् जो महाप्रुपवत्प इंगे नम्म एल्लोवें आशिर्वाधमायीं कोंडु इन्ध नर्विध मनिक्रम पंडिलते शिरप्पाग नड़ेपरन मंड़ी बगवांड प्रात्त नम पंडिकें Hare Krishna Thank you Nandri Thank you So the Tamil party will be with the international party this year They are not separate, they are travelling with the international party So there will be Tamil translation going on with the English party Next speaker we are going to hear from Ambarish Maharaj Who is going to speak in Russian Hare Krishna When Bhakti Vinod Takur has written a letter to Shila Bhaktisidan Saraswati Takur He gave him one of the instructions that he gave in his letter Was to revive Navadvip Mandala Parikrama And he said in this letter that by performing this Parikrama We can liberate the whole world Who is going to speak in Russian? Who is going to speak in Russian? Поднимите руки, пожалуйста We are now with the place of the birth of God Chaitani And this place belongs to Kostavu Antar Dvip To whom соответствует предanное служение Полное предание себя Господу Atma Nivedanam And here we can ask you about successful совершений Navadvip Mandala Parikrama здесь находится божество Шетра-Пал-Шива, который охраняет святую Дхаму, и без его разрешения мы не сможем глубоко проникнуть в эту святую Дхаму, поэтому здесь мы можем помолиться ему, и также здесь на главном алтаре находятся божества Рада-Мадавы, Шипанчататвы, и сзади нас находится храм, Первый храм, который построил Шилабхактвенод Такура, когда он открыл это место, здесь были установлены божества Лакшмин Рисимхи и Угор Гададхар. Также здесь есть Пушпа Самадхи Бхактвенода Такура. Мы можем тоже помолиться ему, поскольку он является тем, кто возродил движение Господа Чайтани в наше время, и поэтому мы очень нуждаемся также в его благословениях. И также здесь дерево, под которым родился Ши Чайтани Маапрабу, и это место было 200 лет затоплено. После ухода Господа Чайтани Ганга резко изменила русло и полностью затопила это место, и когда 200 лет спустя она вернулась в старое русло, никто не знал, где находится место явления Господа Чайтани, и воспользовавшись этим, жители города Новодвипы объявили, что место явления Господа Чайтани находится там. И Бхактвенод Такур, когда он приехал сюда, он очень молился Господу Чайтани и просил его открыть истинное место явления, и благодаря его горячим молитвам, а также огромной работе, которую он проделал по исследованию карт, исследованию древних источников, было наконец-то обнаружено место. И чтобы подтвердить это, он привел сюда своего духовного наставника Шилу Джаганат Хадаса Бабаджи, который как раз и подтвердил, что это именно то место, где явился Господь Чайтаня. Поэтому здесь мы должны получить благословение Ши Чайтани Маапрабу на совершение этой парикрамы, и молиться о том, чтобы Господь открыл нам сокровенные моменты этой святой Дхамы. Ши Йога Битки. Ага. Thank you, Ambirish Maharaj. Мы действительно в социальной социальной социальной, не имеем? Мы имеем центры вокруг всего мира, и мы имеем спеекарства вокруг всего мира. Our next speaker is coming from Africa, Шри Ваас Прабу. Шри Ваас Прабу. Шри Ваас Прабу. Омагьяна-тамиридасия гьянан гьяна-шала крияк-сакширамилетам яна-тасмай срегурами на маха. Горанга-тамири гьянан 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 परेक्रमा परेक्रमा so it's very inspiring to see all of these wonderful devotees here in Mayapur and particularly in Yuga Pit coming to Mayapur means that we are coming to connect with the source of the holy name Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare One day Sri Krishna Chaitanya, Nityananda Sahoditao, Gaudadaya Sahodato, Nityananda Samanditao that Sri Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu, they appear in this world to bless the whole world with the holy names of Krishna. And this is what has attracted all of us all over the world to come, to get inspired, to chant the holy name and spread the holy name. So, thank you for coming, get inspired, get charged up and go back to your various countries and spread the holy names of Mahaprabhu and Nityananda. Thank you very much and Hare Krishna. Thank you Sri Vas Prabhu. Sri Vas Prabhu is one of the initiating spiritual masters preaching in Ghana and countries like that. Our next speaker. Bhakti Vijay Bhagavad Maharaj. A very great favourite. We're here in Bengal. We're here in Bengal, we have to hear the language of the people. In China we say, Jain Ren Jan Rang Hwa, Jain Gui Jang Gui Hwa, among the people, we speak the language of the people. And here in Bengal, the language of the people is, Bangla. Not Bangla, Gaur Bhasa, Gaur. Oh, Gaur Bhasa. So Hare Krishna. So one announcement that Gauranga Mahaprabhu, half of his past time spent here in Jogpit. The left side, you can see Jagannath Mishra and Sachi Mata. I think we have seen Darshan. We took Darshan. So Sachi Mata lovingly, affectionately, would call everyday Nimai. Say? Nimai. Nimai. Chaitanya Mahaprabhu, here, Chaitanya Mahaprabhu, here, Chavis Sal, Vitae. But Piyari Bhavse Nimai ka Bula the, Nimai. Nimai. Chaitanya Mahaprabhu, here, Chavis Vachar, Chaitanya Mahaprabhu, here, Chaitanya Mahaprabhu, here, Chaitanya Mahaprabhu. Together, we will chant very lovingly and sweetly. Okay. Say, together. Nimai. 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 So another announcement. This year, our Mahapur Parikura Management organized a special facility. After this Parikrama, you would take Chaitanya Charitamita and go home. Without Chaitanya Charitamita, not go home. The special facility, the Chaitanya Charitamita, our propaganda is that, Ghar Ghar Gauranga. Not Ghar Ghar Tiranga. Ghar Ghar. Gauranga. Gauranga. Ghar Ghar. Gauranga. Gauranga. Ghar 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 Gauranga. Ghar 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 Gaur. He wanted to get Chaitanya Charitamita but he did not. Finally, he got it. But Shila Prabhupada, by the arrangement of BBT, we have so much Chaitanya Charitamita printed, every language is almost 98 languages so we are requesting devotees so please take part of the Chaitanya Choritamita distribution mission this year the special price discounted price please take your own cell or donate to your family members however you should distribute Chaitanya Choritamita at least one set of Chaitanya Choritamita you can take from Mayapur Srila Prabhupada said whatever you do in dham thousand time benefit you will receive are you all? so thank you so thank you so thank you thank you thank you so thank you thank you thank you thank you thank you thank you Chaitanya Choritamita Chaitanya Chaitanya 21 years we have to do it it's not कि चिला भक्ति बीनो ठाकूर्त नी भविश्वत बानी करे छिलेन जे आक्समाय आसबे शारा पिथिवीर मानुस किस्नांग सेतांग बर्तमान देखते बाचे लाल चामडर मानुस कालो चामडर सादा सब धरर मानुस एसे जय सची रंदन बले किट्तन करवे के अपर के गलाय जोड़ा जोड़ी करे और सईटा सई भविश्वत बानी आमरा आखन देखते बाच्छी तो आज के एकने प्रए सातन नोटी देशेर लोग आछे एकने आक्समागे अरिवा तो लास्ट दिनो आमरा मुहामिलों ने जुकत हवो चला भक्ति सिध्धान ता सरशित्धा गू पुर्तिनी चेह चिलेन नवदिव धामेर तीन भावे सेवा हए एक हटीज नामट प्रचार दितियाचे ग्रंथ पचार बोई छापावर पचार करो आतितियाचे परिक्रमा तामरा तीन चाही कर्वाई परिक्रमा ते एवं भक्तिविनत ठाकुर बोलेचेन सत बर्चे सब्त तीड़ थे मिले जहाँ भाई नवद दिपे एग रात्रे बोशे ताह पाई आपनी जोदी एक सबचर बाचेन करने कोली जुगेर आयू भगवान दीचेन आपनी एक सबचर बाच्टे पारेन आइके कर जरो सिनियार लोग रोएचे नामने दादु दिदा ठाकुमा तारा है ता सेंचुरी कोले कोड़ पारेन इता हमरा है ता सेंचुरी पारवना जोदी बाचेन एक सबचर कर लिए दा शारा जिवन अपनी तिर्था जात्रा कर बें चाट्रा मुक्ति तिर्था अचे हाँ अजद्दकासि क्वया कंची अरिदार साथ्ट्रा मुक्ते तीर्था घुरे घुरे जा पुन्णफल जा सुकृते अर्जन कोडवें नवद्दिवे एक रात्र इताई पे जवें तो एशुजोग छाडवें करनों एक रात्री ना आमरा कोई रात्री धागवो नई रात्री वाँ एट आचे अंतर दीव, आमादेर प्रथम दीव हच्छे सिमन्त दीव, आमरा काहीनी परे सुनाबो, नाटा दीव आच्थके मने राखवेन गाइडवो के द्यावा चे, शेशेर दिन मुखस्त कोरे जाबेन। प्तम दीव हच्छे सिमन्त दीव, परवति माता सितिते गोरंगमापूर चरंथ लागे चलेन सिमन्त दीव, दिटिया दीवच्छे गद्रुम दीव, इंद्रयवंसूरभी यकने तपसा करे चलेन् continu प्तम दीव, सिमन्त दीव, गद्रुम dziव, तार पर आमरा जवव रितोडिफ मादोधृमृ तार पर रुद्रदिफ फाइनली एखनेयाश वो एता यह दिपर नाम कचे अंतरदीफ ब्रह्म्हा बिर्ण्दावने भागवने चरने अपराद करे चीले तार गो बहस्ट हरं करे तो तिनी चाही चीले इकोली जुगे गोरांगो महाप्रभो अभतार आगे तिनी एक्ने एकसे तपस्दकरी छिलें आर तरत तपस्द ज needs जे गोरांगो महाप्रभो डर्षण दी छिलें युद जीगा च ख़चे लें न गह जीजा हो ब्रहम्हा जी आपनी कया उत तपस्दकर कोुछें प्रम्हा बोले चिलेन, जए आमी दापर जुगे किष्णा पतर अपरात कोरेची आपनार चरोने, जए आपरातेर ग्लानी अनुशोचोनामा के कुरे कुरे खाच्छे, भगवान बोलेन, आमी तो कमा कोरे दिए अपनागे, बला आपनी कमा कोरे दिए चें, किन्तु आमी खम आमार जगो नहीं, बला आपनी की चान, आमार आमी उचे सर्वसेष्ट जीप, बड़ पत, पत माने एक्टा पदेर समने बाव बसाते की आप बलें तो, बीपत, जार जट बड़ पत, तत बड़ बड़ बीपत, आमा के अखांते के नामी ए, एक्दम निचु कूले जनम द तहले आमी यार जब अपरात कर्वना, चईतनो महापुर्फ बोलन है, आमार अपना के लाग धो, आपना के जाबन को ले जनम देब, आपना आर नाम होगे आपनी तीन लुख अफित माला जब कर नामे नाम होगे नामा चार्जवता कर बड़ भर नामाचार्जश, ताही विजली ने शिश्यमात जयापता काचा मि गुरु महाराज बोलें, जे एई अंतर दिप ब्रह्मार अंतर भासना महाप्रभु गेंड कोरे चिलें सही जन्न, एई दिपेर नाम अंतर दिप सभाय अमरा एसेची, पैति नी बोलें, सभाय अंतर थेके महाप्रभु के प्राष्टा करे चोईतन चरितमितन एंग जाब बाड़िते, आर बेसी करे पचार कर वसाएके, हरीवा, नावदी मंडल परीक्रमा की Thank you Maharaj, just by reading Chaitanya Just by reading Chaitanya Charitamrita, you can also learn Bengali If you don't understand the Bengali, then get a set of Chaitanya Charitamrita And read it, and your Bengali will increase a lot All right, next speaker will be His Holiness, Kabhichandraswami Maharaj Hare Krishna The first time we did this, Navadri Parikama Hare Krishna, all right So I have to mention the Shantipur Festival, that's an extra Parikama, we don't cover it on the Navadri Parikama, it's another day A very ecstatic festival, and we have a booth outside Hoping to get some donations to support Thousands of devotees going to distribute Prasadam and the Holy Dham It's a, Bhakti Vinod Takur said, you can save the whole world just by doing this Just by walking around Navadri So we have to thank Loka Naswami for getting this started And all of you for coming This looks like the biggest ever And whatever project you're doing, don't worry if it doesn't look so big in the beginning The first Parikama was just 70 devotees Yeah, now 7,000 That's in like 25 years or something So it's a very, very auspicious thing And everybody who does it, you know, then they tell everyone And now we have so much And it goes on all year I did one, Karthik Perkama, I did one in January Now we're doing again And it's better and better every time Lord Chaitanya's pastimes are unlimited And we take this with us And we can make any place into the Holy Land Just by doing Hari Nam Sankirtan So please pray for all of us That we can absorb ourselves in the Holy Name And in the Holy Dham The contact of the bare feet in the Holy Dham The contact of the air, the dust Everything is spiritual So please take advantage of it all Hare Krishna Thank you very much And read Chaitanya Tartham Rita Prabhupada very kindly didn't make us have to learn Bengali He translated it for us But otherwise we wouldn't be able to read it, most of us But read Chaitanya Tartham Rita And distribute Chaitanya Tartham Rita Nittai Gaur Hari Hari Bo And this place, of course, all Lord Chaitanya's childhood pastimes Especially the early childhood All occurred right here So it's a very special place Hare Krishna Thank you Thank you Kavichandra Swami Maharaj I did want to explain for the English-speaking people About how this place got the name Although His Holiness Bhakti Vijay Bhagwat Maharaj mentioned it In Bengali I don't know how many people don't know Bengali here But for the English-speaking people I thought no harm to say it again That Antardwip This place is known as Antardwip Antardwip means It's the place where The heart of the Lord was revealed The Lord revealed His heart Antard It's hidden in His heart What was hidden in His heart Was the desire of Sri Chaitanya Mahaprabhu To distribute Brajaprim The mood of the gopis of Vrindavan And their deep love for Lord Krishna So Maharaj was explaining How Lord Brahma committed offenses Against Lord Krishna By stealing away the cowherd boys and the cows And Lord Krishna Replaced all of them of course The Brahma Vimohan Leela So Lord Brahma felt very guilty of his offense And he came here And he came to this place 5,000 years ago After committing that offense He came here and he performed austerities He did great tapasya And the Lord appeared in His form As Goranga And the Lord told Lord Brahma That in the Kali Yuga I will come in my most merciful form And at that time You can also come And take part in my pastimes And at that time You will take birth In a low family But you will chant the Holy Name Three lakh times every day And you'll be very humble So of course this was the prediction That Lord Brahma would come As Haridash Thakur And he would be here In the Holy Dham And he would be chanting the Holy Name And so Lord Goranga Lord Brahma Said to Lord Goranga He said that Your pastimes are so inconceivable So bewildering It's very difficult for us To understand What is in your heart And so Lord Goranga Revealed to Brahma That in his heart Was that desire To distribute the Holy Name That everyone Should be given the opportunity To chant the Holy Names Of the Lord And they should want They should chant Within that mood Of the devotees of Vrindavan In the mood of Braja Preem So Chaitanya Mahaprabhu Instructed this to Lord Brahma This was the heart Of Lord Goranga This is Antar So this place Became known as Antar Dweep So this is The central place Nava Dweep Is in the form of a lotus And there are Eight petals On the lotus Maharaj mentioned The names of the different islands And they're in the form of petals And in the center Of the petals Is the Whirl of the lotus That is Antar Dweep Right in the center Of all the islands Of Navadweep Is this Antar Dweep So this earth planet Is the best place In the universe And on this earth planet The best place on earth Is in Bharatwaj And in Bharatwaj The best place The best place Is Goramandala Bhumi And in Goramandala Bhumi The best place Is Navadweep Dham And in Navadweep Dham We're here in the very heart Of Navadweep Dham The Yoga Peak Antar Dweep In Antar Dweep The Yoga Peak The place where Sri Chaitanya Mahaprabhu appears And where he resides eternally This is the birthplace The place where Chaitanya Mahaprabhu appeared To manifest his pastimes Srila Prabhupada told us Birthplace is very important We all know in the news recently There was a Rama Temple In Ayodhya The birthplace of Lord Ram It was a very big fest A very big fest Because the birthplace Of the Lord Very important And Prabhupada also told us His birthplace was very special So now of course in Calcutta We have also Prabhupada's birthplace And here in Mayapur This is the Yoga Peak This is the place where Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared So we have come to this holy place We have come especially To get the blessings from Shri Trapal Shiva To enter into the holy dham We have to get the blessings From Lord Shiva Without his blessings We cannot see the holy dham We cannot see all the pastimes Of the Lord So we have come here To get the blessings Of Shri Trapal Shiva That we Now we have 7000 devotees And soon there will be 70,000 devotees And on and on and on And then 7 crore This is the future This is the future Of Navajip Mandal Parikrama As prediction of Chaitanya Mahaprabhu Comes true His name will spread Every town Every village All over the world Bhagavan Chaitanya Mahaprabhu Kavitra Bhavishya Bani Khi Bhagavan ke naam ka Shampoon deshme Shampoon ka sabhi gaon mein Parachar hoga Woha shatya honne jara Hoga I mean You know When holy name reaches Every town Every village What is reaching Those towns and villages Is Is Gauranga Nityananda Or Lord is reaching In the form Of the holy name Bhagavan Chaitanya Mahaprabhu Ka naam Shabhi prithvi Shabhi gaon mein Nagar mein Pahunchega Naam ke madhyam se Soya Bhagavan Nityananda Parhu Chaitanya Mahaprabhu Parvishkarenga Kali khali khali Naam rupi Krishna vathar The day of Gauranga's appearance During the day The holy name Appeared And all those folks On the banks Of Ganga Because it was A moon eclipse Day They are all chanting Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama Jish Jish KAL MEN Bhagavan Chaitanya Mahaprabhu Ka Abhirbha Hoa Here Pajjan Muga Shandhaya Ka Shandhaya Tha And Chandra Gurhan Lagha Hwata Chandra Gurhan Laga Hwata Is Kili Sabhi Loka Bhagavan K Gauranga K Chaitanya Mahaprabhu K Hare Krishna Maha Mantra K Jab Par Tha Bhagavan Avtar Liy S K S At And In evening निमाय appeared here underneath this निम tree, निमाय appeared निमाय भगवन चेतने महापुर का आबिर्भा हुआ निमाय I love to say this name also say निमाय महाराज का रहे कि मैं भी वस नाम को जपने पड़ु अच्छा लगता है निमाय निमाय so the Lord appeared in two forms the holy name form and then his Gauranga निमाय form निमाय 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 and they are non different holy name is निमाय निमाय गौरांगा and Gauranga is the holy name अभिन्नत्वात नाम नामिनो अर भगवन चेतने महापुरु ब्यक्तित ब्यक्ति अर भगवन चेतने महापुरु के नाम दोनों अभिन्ने किसी परकार का भेद नहीं है so holy name yeah this was prediction will go to every town every village all over the planet भगवन चेतने महापुरु के नाम संपूर्ण ब्रह्मान में संपूर्ण बिस्त में पहलेगा why does that name go or lord goes in the form of the holy name to whatever every town why does he go why does he go तो उसे नाम के रूप में भगवन सभी जगा जाएंगे सभी जगा परचार होगा I would say well different things could be said but I would say holy name goes everywhere to bring all those souls back to home back to Mayapur dhaam and as all of them come they are going to be performing नवदिप मंदल ठरिक्रमा और जो जीव लोग जो मनुष्य लोग जो यहां आएंगे भगवान का नाम यहां लाएंगा तो यहां आगर क्या करेंगे वे लोग नवदिप मंदल की परिकरमा करेंगे वक्ति शिधान सुरसवती ठाकूर He is our seventh Goswami. Work, job, services, six Goswamis rendered in Vrindavan. Similar services were rendered by Bhaktivinoda Thakur in Mayapur. Discovering different holy places, past-time places, discovering. Building temples, building temples. Writing literature. Especially Navadhi Mandala, Dham, Parikramat, Navadhi Dham, Mahatmya. And he is the one Bhaktivinoda Thakur discovered this holy place, the birthplace of Gauranga, Namai. With the help of Jagannath Das Baba Ji Maharaj, he was successful in discovering this place. And there were also days when, number one, Jagannath Das Baba Ji, then Bhaktivinoda Thakur, Gaurkishwar Das Baba Ji Maharaj, and Bhakti Siddhan Saraswati Thakur. So they used to be, like we have little Easter ghosti here, or get together. They used to be at Bhaktivinoda Thakur's, where he stayed, or Samadhi Mandir, that place. They would all used to be together and have a, Nana Shastra, Vichara, Naikanipuna, Saddharmasam, Sapato. These four Goswamis, headed by Bhaktivinoda Thakur, I would say, they would have Easter ghosties. So Bhaktivinoda Thakur Ji ke Adhyaakshhta me, unko headed karte tej te, aura pao je maharaj naam liye anhyek achara joh ka. So yeh-loog saro loogi jaha taa hain, yeahh-phe ishti goshi jya saap baithe ne te te, baithe te. Atwa Bhaktivinoda Ji ka jaha Naadhi hai, ghar wahan baithe te te, ar dhham ki vise charcha kaarte te. So after Naudiv Dham Mahatmiya was compiled by Śrīla Bhakti Vinod Thakur, He wanted or he asked or even ordered Śrīla Bhakti Siddhāna Savaswati Thakur to perform Naudiv Mandal Parikrama. And he did so eight times, eight times. Bhakti Siddhāna Savaswati Thakur, sometimes I heard riding on the back of the elephant, he would perform with the thousands of his followers, would go all around all the nine islands of Naudiv Dham. Bhakti Siddhāna Savaswati Mahatma, He said that Bhakti Siddhāna Savaswati Mahatma, he did the work of Naudiv Mandal Parikrama in the past of the thousand followers and followers. He said that the Bhakti Siddhāna Savaswati Mahatma, he already said that Maharaj says, yeah Maharaj you're reminding me that He's confirming, now one मुराइत तमा, one more thing that he went to all the nine islands and 34 years ago when we started, he's gone walking Parikrama we're also stopping staying one night one island nine islands, nine days Parikrama and many Gaudi Vaishnavas they were appreciating what we were doing बुक्ति सधानसरश्विधार प्रभुपाद विए इधी कर्मा करणा राय कोई बैठीध कर्यार् कर्या है सराहना करते थे आप लोग ठीक वैशा कर रहे हैं जैसा भक्तिसी धान सुर्षती महराजी करते थे तो एक दीप में एक रात रुकते थे वो लोग कहते थे कि हम लोग तो नौदीप मंडल परिकर्मा करते हैं सुबह में जाते हैं शाम को लवट आते हैं लेकिन आप लोग ठी वैसी परिकर्मा कर रहे हैं जैसा भक्ति सिधान सवस्वति महराज ने किया था परिकर्मा करते थे दीप में जाते थे और निव एक रात्री वहीं ब्यातित करते थे तो बहुत ओलोग अप्रेशिएट करते थे बहुत अन्मोधन करते हैं थे परिकर्मा पिरियंस इस वरी यूणी एक्ष्ट्य एक्ष्ट्य वड़े ने थे खुंपरेशिक तुपरेशिए विण परिकर्मा इपलोग करते हैं परिकर्मा करें बहुति या नहीं कि जा संक्ति ऊफिए इन एजोड है अधिप्य एटितित ऐख एइए एक अईसे ची ज बागवान के बिश्यम अनुराग उद्पन होता हर्दे में इवरी इस गुए थूए थूए परिक्रमा लिए थूए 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 अधिश्टा परिक्रमा नवजीप मंदल परिक्रमा नवजीप मंदल परिक्रमा नवजीप मंदल परिक्रम में जाते हैं तो बताते हैं कैसे इनकी अनुभुती होती है जो भक्त कोहते हैं कि उसकी तूणना नहीं कि जा सकती है नियरक बटे नीजिसे दिन की परकर्मा हिस्तों टो मैयापूर। तो इसकृत्實ी नीजिव ठौंट commence और रचंट लिएल जएएल नानकर त ouaisनों बेड् targeting का बिशेष कृपा है कि वहां तर एक महीने तक भटकना पड़ता है तफस्या करना है तो नौ दिन में ही वह लाफ प्राप्त हो जाता है परिकर्मा हो जाती है तो जगनाथ जी तो अपनी कृपा का इदम से अनने तहम कृपा करते है जो बिंडा बन का एक महीने का नौ दिप का मायापूर का नौ दिन का जगनाथ जी से एक दिन में ही कृपा करके करा देते हैं और फल देते तेते हैं और वन देवोड़ी तो जाए पना अनुभूती ब्यक्त किया था अनौधन किया था वै और भक्त हिंगें थे थे ते तो बिंडाबन में आए और ब्रग्मंदल किया था तो आजरी था जी का मृथ तो ऑनौधन किया था सिर्ड़ेन्धन किया खिष्ड़ना और पन्धन में ब्यक्त कर रह था। He said in a while I am in England always think we have to go back to home goal is to go back to home back to Godhead is to think like this and is to talk like this going back to home back to Godhead is a goal of our life but after going through Parikrama he said this idea of going that I have to go somewhere this thought disappeared and he thought I have come back home I am here this is back home I have come back home so I wish you all happy journey through Navadip Mandel In Navadip Mandel you will be able to do five devotional services you will be doing Namsamkirtan bhagva-shravan sadhu-sangh dham-vash and vigra-aradhana and this is last thing I would say this is a very rare opportunity for all of us to develop love and affection towards the Vaishnavas that we will be traveling with this is a time also to do so practice this dealing six devotional dealings that you are traveling with and staying with so bhakti ke priti ke jo chha ayam hai lakshan hai usta ap lo amabh ki jeega so practice we will be covering up so thank you His Holiness Lokanath Swami Maharaj now we have His Holiness Bhakti Purushottam Swami Maharaj He is one of the main managers here overseeing so many things which are going on in Mayapur so we are very much indebted to him for all of his efforts and service So prior 35 years so this year I see how much bhakti was a little place that is a lot of time I think this is 100 not 100 5-5 thousand people have come but Hindi and English have come so I think it's a lot of bhakti so Maharaj told that Maharaj about और ब्रदमंडल परिक्रम भी महराज सुरू किया उतना ही नहीं पूरे में सिर्ख्यत्र परिक्रम महराज का अश्रिबात से बिस साल हो गया हमाहराज ने बता है ना ब्रदमंडल परिक्रम परिक्रम one month you have to work चैत्रमाहपुर को मालूम है ये कोलीकों का लोग लोग को लेजी है अल्शी है ना देना मेरा पास आओ साथ दिन में हो जायेगा गाव जगनात मुझे फटनार देना होता है उदर भी 15,000 भक्त लोग एकठा होता है इस पारिक्रमा के लिए आप लोग भी भाग ले सकता हैं एविडियर दस्लाइब परिक्रमा पूरी परिक्रमा जस्ट आफ्टर कार्थिक पुर्णिमा 15,000 डिवर्टीज देर जॉइनिंग देर कितना लोग आप इंद्रिय भोग करने चाहते हैं सेंस काटिफिकेशन हम इन चाहते नहीं तो पूरी परिक्रमा जाएंगे तो पूर्ण सेंस काटिफिकेशन मिलेगा सारा दिन में छे घंटा हरी कथा समुंद्र का हावा खाओ जगनात प्रसाद खाओ किर्टन करके फूल अप सेंस काटिफिकेशन मिलेगा अगली साल एक नया परिक्रमा शुरू होगा इस साल हम लोग दो सब्सक्र लेके महाराज एक चक्र परिक्रमा शुरू किया एक चक्र अधाम मैं पहला बार गिया अरी इतना साल परिक्रमा शुरू करें आगली साल हम लोग अनौंस करेंगे इसा दस हजार प्रसाद जाकर निचाए का हाथ में जाके सब जगताना करेंगे जाकर उधाए ब्यूटिफुल प्लेस रियली एंजाए बहुत आनन्द आ जाएगा नित्यांद भू धाम में जाएंगे यह तो ठीक होगा नित्यांद त्रइद्योश का तीन दिन चार दिन पहला हम लोग शुरू करेंगे आप लोग आएंगे आ सकते हैं अब अभी बहुत सारी महाराद लोग आ गए हुआ है इस साल बहुत बरादय बहूत है बहुत शुरू पहले तो बड़ा करके जो परिक्रम हो प्रहुपद का सिस्टना क्यों चुब गिर्राज महराज प्रहएं शप्रहएं महराज निवंजन महराज भक्ति सुद्रन महराज तब से इस लोग सब लेकिन आज घल तो उमर हो गया ना वह जा नहीं पता है लेकिन मैं देखता हुएं सेकंड जनरेशन का पूद महारच सरे आगाएं यह माहरच का मार्केट बेड़िदी आइधार इतना सब कथा बोलने से सब एक्सपार्ट है एक्सपार्ट है दिन भर आप कथा सुनते रहेंगे तो मैं क्या बलू मैं टाइम नहीं लूँगा कथा ब लेकिन मेरे को मोगा नहीं था मैंता अच्छा बात शुनता था मेरे कुछ बोलता था इसे बारे में तो क्या करें वहान में आया ठीक है में बोल नहीं पता हूं इस वबात को मैं किताब लेखोंगा तो शौलोग पॉढ़ पाएंगे तो मैं जाके भक्ति भुनुठाकुर का नव दिपरिक्रमा है और भक्ति अत्ना करें नवद्ध भावत रंग है सब लेके इन नवद्धी परिक्रमा गरंथ हमरा परगास किया हिंगराज्य हासा में हिंडी दूर्ट हासा में बांगल हासा में तामिल वाज़क्या है क्यों को प्रोमर्ट करता हूं देखिए आप लग दोग सुनता हैं कि बहुत आर बहूत बहुत बहुत हार बहुत चुनते ही नहीं है बहुत इतर बेटते हैं ध्यांत के सुनदेने िगर में मन बइठा है अभी सुनते हैं यसे भूल भी जाएंगे इसी लिए मैं आप लोग के रिक्ष्ट करूँगा आपक कहार व्यक्ति एक एक परिक्रमा कितब संख्रा की जाएंगे जाने से पहले इसको पढ़िए क्या क् जाना है क्या लिला हुआ ठीक है और जब उदर चेंगे वह अच्छा से अंडरस्टेंड कर पाएंगे तब भूल जाएंगे फिर जो आप टेंट में जाएंगे इतों रिभाईज करेंगे इससे क्या होगा इससे क्या होगा आप लोग नौबदीबधाम कर हिद्य में धारन कर करेंगे घर में वापस जा पाएंगे नौबदीबधाम में आके हां करके बटने से कुछ नहीं होगा कुछ प्रविष्ट कार्णर अंदर ना स्वानुभव शरुर्व और करनका अंदर में प्रवेश्च करगा हीदे में धारन करके हम लोग ले जाएंगे आप फिर क्या कर नौबदीब का महिमा को और अदमे को बताएंगे महापहत महारदन बताया ना सत्तर हजर भक्त लाखों लोग आएंगे लाग महाराज शूरू के दोसौ अड़ाइसर लोग में आज 15-20 हजर भक्त आते हैं लाखों लोग आएंगे यह नौबदीबधाम गुप्त धाम है सा बताया गया एक कॉली जुक जितना बढ़ते रहेगा नौबदीबधाम का महिमा उतना प्रशारित होगा है देखिए आज से 50 साल पहले नौबदीबधाम के बार में कुई सुना नहीं शिरफ औरी सा बेंगल आसा में थोड़ लग सुना है मायापूर नाम तो बेंगल का ल लोग मायापूर मायापूर करते हैं तो यह तो भगवान का महापूर का भविषत बानी शलव भक्षी यहन तर श्थाकुर प्रभूपात का इच्छा था कुछ उन्हें बताया मा धाम का सेवा करना तो तीन चीज करना है ग्रंथ वितरन करना नाम हाट प्रचार तो मैं एक सुजोग लेने चाहता हूं इस साल हम लोग एक बिसेस प्रचेस्टा करते हैं क्योंकि देखिए इतना जो भॉक्त लोग आते हैं लोग रहना का खाने का पिना का इसलिए हमरा मैनेजमेंट पर एक हाजार से जद आप हम लोग तो आराब से बईटा है अभी हाजार लोग हमारा मैजान में पड़े है पेंडाल बनाता है सिर्कुरूटी है परमिशन है बहुचरी बोट आरेंजमेंट से हैं मोर दन वान थाव दिवर्टीज जैंगेज इन दिस सर्विश छिलव भक्षियां थर्व प्रहुपाद ने महारज ने बोलते थे तो रात रात को र खरिद के थे आप लोग जाएंगे शुबर नव भिहर जागा पर जामीन खरिद करके रखे ते अभी वह जामीन इधर उधर सुभ हो गया इसकन काउर से हम लोग इस नवद्दीब डेवलप करने के लिए इसकन काउर से नवद्दीब डेवलमेंट ट्रस्ट बनाया गया इ अभी हम लोग का निज्वोष्य स्थान हो गया जिदर हम लोग रहते हैं तो हमरा नेक्स्ट टार्गेट यह है पूरा जागा को बाउंडरी वाल करेंगे अभी हम लोग टेंट में रहते हैं तो बारिस आता हैं कभी-कभी और क्या हाता हैं हरीकन आता हैं उड़ा के लिए तब हम लोग चाहते हैं थोड़ा टीन सेट बनाएं का अच्छा सेट बनाएं कुछ परमानेट सेट रहेगा बहुँ सारी परिकल्पन है ताप लोग को भक्त लोग बताएंगे तो मैं थड़ा इनागुरेशन करने के लिए बोलता हूं तो जितना हम लोग आच्छा फैसलिट करने लोग नेतान जाएंगे उतका भक्त इधर आयेंगे वो भी एक है मैं आपको बोलने चाहता था और च्छाने बहुत गुरूत्यपुर्ण रहे महाराद ने बताए गौरमंधाल भुमी है गौरमंधाल भुमी का केंधर में तैक क्या बताया महाराज क्या है नव法 द्व है आणतरदीभ है अंतर किंदर में क्या है है तो जोगर पीड जोगर अमीन इंचे जोगर तो फाक निच्छनम स्टेया करमा में गजुदर पाहरा निमन रखा गया निमाई जन्म होने से पहले सचि माख़ी न अका, कई कञ्या मर गई थी तो परेते ओरशन सिंद्रशिन महिला ने सोचे, तो यमराज सब ले जाता है ये जो बेटा जन्म होगा इसका नाम देखा निमाई निम तो बीटर है, कड़वा है तो जौमराज उसको नहीं लगा इसलिए उनका नाम दिखा निमाएं और यह स्थानी योगपीट है योगपीट क्यों है हाथ उठाए किसके मालूम है अच्छा आप लोग पहले पहले साल कितना लोग परिक्रम में जोगदान दिये पुरुब पुरुब साल में कोई हाथ है बहुत सार आये सबस्क्राइन को मतलब क्या है मोझों नहीं है हुआ हो दॉक्ता पढ़ते नहीं सुनते नहीं से संख्छा कमत भगबान का धाँं मोझो जब आते हैं ना स्रिक्रिष्ण चैतन प्रहु जिवे दयाकरी सौ पार्षद श्यो धाम को धर लेके आते हैं उस्यो धाम जो भौतिक जोगत को सपर्श करता है जोग होता है भगवन का धाम जिदर जोग हुआ इसलिसका नम योग पिठे और एक कारण बताते हैं यह महापुरु जिदर रहते जगनात मिश्रकांगिना में हर रोज सुबै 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 नवदीब का भोक्त लोग आके इधर मिलते थे जुकत होते थे जोग होते थे सुवे इधर आते थे आज साम को शृवास का अंगन में जाते थे यह शुब कारण के लिए इस थान का नाम योग पिट रखा गिया यह नवदिब धाम है यह रोधार्य धाम है चर्द्वारा का ऐश्वरीय धाम है भृंदावन माधुर्य धाम है यह रोध्य धाम है यह सिर्व भक्त नहीं शुद्ध भक्त प्रप्त हो जाएगा तो महापूरू किया भ commodit देने के लिए हां कि ना कि निए नहीं महापूर आने से पहले भक्ति नहीं था गोला तो शास्तिर बंद्स महापुरू आए अनर्पिता चरिंख चिरत लिए जो धिया नहीं गया महा पुर्ण नहीं तो अजी बफी नहीं शुद्ध बखत नहीं उपारे मिठ्टी का और गुन है इधर जो आएँगा थे इस प्रेम भक्ति प्रियाम नाफ़ सो म्हाथ कर कोल व्हां को लिएडें आप लोगो तो आप लोग से निन में बहुत हमार च्रोह लोग look atisunows आप लोग सबढ़िक अपैपecब करें बनुट आप लोग सब शुनेंगे प्राइब भूह पाइदल में जाएगा ना भूग ता रहेगा ना गुट नहीं रहेगा इसलिए अरु भी टेस्टी बढ़ जाएगा तो पुर्ण हर रात को महराजुलों को जा के कथा करेंगे शांत टेंगे नवदिपधाम में आईलांड आइलांड दीप में सुयेंगे भ गाओं में बटुके हरीकताशां से सरवन करें बहुत आच्छा बातबरन है इसको अनुभव करना है अनुभव करना है तो आऊर महाराओ लोग बताएंगे में ताइम नहीं लेता हूं निए दो बात बताया कीताब के बारा में और फांडेज के बारा में और एक मेरा घोशन आ है भागति भुचे भागवाट महारदुन थर्टा संख्य पर बताने के लिए अज्ञा कृष्ण भागवान कितना साल पहले फ्रकाटु हे मालूम है कितना साल का 5000 साल ठीक है न तो मै साच्छली साल 47 years before में जाइन किया तौप सुना 5000 साल आज भी 5000 साल पांच हज़ार साच्छली साल हो ला चाहिए ना नहीं कृष्ण भागवान एद दूहेजर चबीश में दूहेजर चबीश में पांच हज़ार दो सो पच्छा साल उनका जौनमा बार्शी की पलान किया जाता है पांच हज़ार दो साथ हिप्टियर्स कालकुलेशन हम लोग किया है पत्चास साल गोल्डेन जुबिली होता है इस साल हम लोग महा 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 गोल्डेन जुबिली करेंगे ते इसलिए हमारे इसकर माया पूर से एक विशस महा जग्या सात लग्ठा गीता ले करें सिह 2 5 सिंचेंटे Canada प्लिए सुनते हैं कलais गिताफ बोलते हैं हाथ उठाई आप ऑ ना है कि अठम ड़क ते DO TIN क्यों सयुझ अरे लिखना हुरु तह नहीं हैं इसलिए हम लोग कि अगीता एक करया लोग गीता लेख़गे एक दो सलोग ल्गें हर मॉज शौह तर सवांधिनि अचेशन गित्क बैंकट वाई चर्ण कंवलों पर सम्रपन करके घर में ले जाएंगे सवहों होस्त ठैक्वठ टो फक वघृत इकाए लेकित कि कि खायी कि हाँ तप लोग जाएंगे परिकर्वमी देखाएंगे माय अपुर में मिलंगे तो एक गीता लेखान में महा जग्या में आप सामीन हो जाएं एक करोड़ लोग धरती पर गीता लेखें गई तो कितना सुब होगा धरती के लिए देखिए और बाहर का लोगों को एक साल भर के जो गीता लेखेगा एक साल के बाद ओब भक्त नई होके रह पाएगा और भक्त बनेगा ही बनेगा एक महान परिकल्पन है य विश्वर इस अतलग्य गिता लेखन कारेकरम चल रहा है उसमें आप लोग सामिल हो जाएए जाए स्रीचेत्यन महापर हो के अभी अम लोग को टाइम हो गया किसी का टाइम हो गया प्रशाथ का टाइम हो गया आप लोग सच्छी माता का अंगेनमा आए भागते हैं क्यों दो मिनिट में दो तीन मिनिट में इंग्राज में बता दूंगा तो महाराज गुंग टूप मेक्शम आरेंजमेंट फर संकल्प महाराज विल भी उथियास नो प्रबलें आप लोग सबएठिये सची मा का अंगेनमा आए अरम से बएठना बाहर का चिंता शुड़िए बाहर का चिंता शुड़िए अरिवाल आभी संकल्प लेना है सबको आए नहीं करने से परिक्रमा पुर्ण नहीं होगा थो महाराज ने पूछते थाड़ इंगराज बताने के लिए three points I made here I gave I spoke about to brother mandal parikrama one month novadamala parikrama seven days but because are super lazy the jaganath arranged parikrama puri parikrama one day you'll get the same result look at the maharaj said that then also I explained how it is very important to understand all the past times of dham so when we are here we are not hearing properly so that's why number the mandal parikrama books have been published in different languages so I requested devotees you please collect these books for my book table hindi english bengali tamil language so before you reach tomorrow you read what are the places you're going to visit and what are the past times then when you listen tomorrow you can understand better so that is one thing I explained the next thing I said this government brother normal program is growing and growing and growing at present more than one thousand devotees are in in the field making arrangements for accommodation boat transportation for cooking pendal all kind security and some things more facility we create we can attract more and more people so now we have developed in about the development trust so in that name we have bought our own land for our night halt and we want to make nice rooms for maharajas to stay and for devotees to stay also so I requested devotees comfort and help will appeal you in this matter and at the end I announced to celebrate lord krishna's 5 250th birth anniversary and 2024 iskan mayapur has introduced sata lakya gita lekhana maha jagga 10 million people will be engaged in writing bhagavad gita for that we have three books one is gita verses with translation one empty book diary you can write in this book and one book to write harina mahamantara one line every day when this book is completed you give it to mayapur so in tovp area campus one 10 million people will hand reading harina maham book will be kept there for next 10 000 years you can write in this book tovp area will be kept there for next 10 000 people will be kept there for next 10 000 years and also i explained about about yoga pit because spiritual world is connected here yoga means connection that's a yoga pit and all devotees they come and join mahaprabhu here every day morning that's a yoga pit ni my name was given because mahaprabhu took birth under the neem tree and also before mahaprabhu took birth many children's that died sachi mata's children's the neighborhood ladies that thought neem is bitter a yamara is taking all the children's of mother sachi we give name nimai so it will be a test bitter so jamaraj will not take this boy leave him behind here so like this few things i spoke about this place okay thank you very much bhakti purushottam swami maharaj now our our time is up we have to but we have to do sankalpa and we have important announcement announcement is that when we go to the temple in 5 10 20 rupiah dachshina okay give 5 10 rupees dachshina but there are many temples that are fondraging karni karnakil hamloga bolta hai to isla kyunki hamlog ka parikrama ke liye fondra jing khena isla sab mandiri fondra jing karanga to hamlog kisha denga so sab mandir 10 20 rupiah karaka dina hai tam looke CMdin u tul okay we want to keep the schedule but time is up now krishna Chaitanya Prabhu is here, he's going to lead the Sankalpa for all of us. Om Shanti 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 Om Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nithyananda Shri Advaitha Gadadhara Shrivas Adigaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Om Punantumadevajanaha Punantumana sadhiyaha Punantuvishvabhutani jata viravpunehima Om Asyakaramanavpunyam bhavanto bruvanto Om Bunyam, Om Bunyam, Om Bunyam, Om Bunyam Om Udgadevashyakunyam Gaya Shri Brahmaputrae Vaishavaneishu Samshashi Vrisheva Vaje Sishumatir Apitya Sarvato Nishakunyam Bhatram Avada Vishvato Nishakunyam Avada Om Asyakaramanasvasti bhavanto bruvanto Ayushmati Svasti Om Swasti, Om Swasti, Om Swasti, Om Swasti, Om Swasti Om Swasti Na Indra Vritta Shravaha Svasti Na Pusha Vishwa Vedaha Svasti Na Star Kshyo Arishtanemi Svasti Na Vriha Spatir Dhadhato Om Asyakaramanavriddhim bhavanto bruvanto Om Riddhya Dham, Om Riddhya Dham, Om Riddhya Dham Om Riddhya Dham, Om Riddhya Dham, Ashto Mal Shaniyam Vajamano Mandram Sarate Hopayatam Yashona Bhakvam Madugo Shvandara Bhutam Shoa Ashvinakkamam Aparaha Om Swasti Na Govindaha Swasti Na Atyutha Anandhav Swasti Na Vasudeva Vishnanda Dhadhato Swasti Na Narayano Nerovai Swasti Na Padmanavav Purshottamo Dhadhato Swasti Na Vishwaksena Vishwishwara Swasti Na Vishwishwara Rishi Nisho Harir Dhadhato Swasti Na Vainati Yohari Swasti Na Anjana Suto Hanar Bhagavato Dhadhato Swasti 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 Sumanggalai Gisho Mahat Shri Krishna Satchitananda Gana Saravishwara Dhadhato Om Shanti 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 Om Atasanggalpaha Om Govinda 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 Om Tatsat Adhyabragmanodvidyaparardhe Shri Shvetavaraha Kalpe Vaivasvatakhyaman Vandare Ashtavimshatikal yugasaprthamasandhyayam Brahmana Vimshatau Vartamarnayam Saptatrimshyotarapanchushatakaurabdhe Uttarayane Vasandaritau Govindamase Gaurapakshay Kumbharashisthite Bhaskare Pradipattitau Somavaranvitayam Uttarabhadrapadanakshatrasam yutayam Bhoomandale Jambudvipay Bharatavarashay Bharatakhande Medirbhutasya Sumerodakshane Lavnaanavasyotare kone Gangaya Purvabhage Shri Maya Purathamni Shri Vikraha Brahmana Vaishnava Sannidhau Evam Govinda Visheshavasashtayam Asminshubadivase We are requesting all of you to say out your names, names of your Guru Maharaj or Shrila Prabhupad And say how you are going to be performing this particular parikrama Amokanam Naha Achita Gotrayaha Sarveja Naha Shri Shri Nithayegaur Sundarapreeti Aratham Shri Navadvipa Mandala Parikramavayam Garishyamahe Om Tadvishnoparamampadaggam Sada Vaishyanti Suraya Diviva Chaksharatatam Tadvipraso Vipanyavo Chakrivagam Sassamindhate Vishnoryatparamampadam Oum Shandish Shandish Shandhi Om Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare हरी राम हरी रामा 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 हरी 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 रामा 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 रामा